ओके दोस्तों, my dear friend, diploma online classes में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। मैं विपिन कुमार दुबे आपको मैं पढ़ा रहा हूँ micro control P L C SCADA. Microcontroller को मैंने फिनिश कर दिया, चौथा चैप्टर मैं स्टार्ट किया हूँ असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज में इसके प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको डिफरेंट टाइप्स असेंबली लैंग्वेज में आपको बताया, फिर मशीन लैंग्वेज पढ़ाया, फिर मैं आपको इंटरप्रेटर कंपाइलर भी बताया, फिर इंटरप्रेटर कंपाइलर में डिफरेंस बताया, असेंबलर क्या होता है इसके बारे में बताया, फिर लिंकर और लोडर के बारे में आपको जानकारी दी। इतनी सारी बातें हमने इसके प्रीवियस लेक्चर में आपको हमने बताया। आप इन चीज़ों को समझना है, अगर इनको जानना है तो आप इनको करें क्या, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पे जो कुछ भी आपको लिंक है उस लिंक को ओपन करिए, उन चीज़ों को अच्छे तरीके से देखिए, समझिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आएगा। वहाँ पे आप ज़रूर जाइए, उस लिंक को ओपन करिए, प्रीवियस लेक्चर्स को आप ज़रूर देखिए, ठीक है। वहाँ पे इन सारी बातों को पूरा लिंक के द्वारा दिखाया गया है। फिर मैं आपको एक जानकारी के लिए बता दूं कि उसमें आपको मेरे द्वारा हैंड रिटन नोट्स मिलेगा जो आपके लिए अत्यंत बेनिफिशियल होगा। जी हाँ दोस्तों, अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ स्टेपर मोटर। आप कहेंगे सर आपने पॉइंट्स कुछ और लिखे थे लेकिन स्टेपर मोटर आप स्टार्ट कर रहे हैं, वो आप स्क्रीनशॉट लिए थे, आपके पास है, मेरे पास नहीं है, लेकिन ये समझ लीजिए कि मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाऊंगा, सारी चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा। मैंने बस ये बताया कि इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। क्रम कोई ज़रूरी नहीं है, सारी चीज़ों को हम एक्सप्लेन करेंगे, कोई भी टॉपिक आपका छूटा नहीं रह जाएगा। अगर रह गया तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम उसको ज़रूर रिपीट करेंगे, ठीक है। तो इन्हीं बातों के साथ अब हम स्टार्ट करते हैं आपको स्टेपर मोटर। स्टेपर मोटर शुरू करने से पहले प्रीवियस जो भी कुछ मैं पढ़ाया मैं एक लाइन में एक बार में बोल देता हूँ। देखिए, जो मशीन जो लैंग्वेज समझती है, प्रोसेसर जो लैंग्वेज समझता है, सी पी यू जो लैंग्वेज समझता है, उसी को मशीन लैंग्वेज या लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं। ये low level language zero one के फॉर्म में होते हैं। तो कोई भी मशीन डायरेक्ट आपके लैंग्वेज को नहीं समझ सकता, तो आपके लैंग्वेज को कन्वर्ट करने के लिए कन्वर्टर या ट्रांसलेटर की आवश्यकता होती है। असेंबली लैंग्वेज क्या होता है, जिसमें निमोनिक्स का यूज करके लिखा जाता है। असेंबलर इस असेंबली लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज या मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। फिर इंटरप्रेटर हाई लेवल लैंग्वेज जैसे जावा को क्या करता है, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, लेकिन interpreter line by line conversion करता है, जबकि कंपाइलर एक ही साथ संपूर्ण लाइन को क्या कर देता है, मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। ये फास्टर होता है, एफिशिएंट भी होता है, साइज साइज में थोड़ा बड़ा होता है कंपेरिजन टू इंटरप्रीटर, ठीक है, इफ़िशियंट होता है। बहुत सारे एडवांटेज है इसके तुलना में, इंटरप्रीटर के तुलना में कंपाइलर का, ठीक है। बस यही है, एरर डिटेक्शन में थोड़ी प्रॉब्लम होती है इसमें, बाकी सब कुछ इसमें फ़ायदा ही होता है। इंटरप्रीटर जनरली जावा लैंग्वेज के लिए बना है, कंपाइलर जनरली सी और सी प्लस प्लस लैंग्वेज के लिए बता बना है। इसके बाद आइए लिंकर और लोडर पे। सबसे पहले सोर्स कोड, जिस लैंग्वेज में आप प्रोग्राम लिखते हैं उसको सोर्स कोड कहते हैं। कंपाइलर इसको ऑब्जेक्ट कोड में बदलता है, ठीक है, मतलब कन्वर्ट करता है। फिर यहाँ पे लिंकर लगा होता है जो डिफरेंट फंक्शन को इसमें लिंक करके एक एग्जीक्यूटेबल फाइल में कन्वर्ट करके मेमोरी में लोडर के द्वारा क्या कर देता है, लोड कर देता है। तो मेमोरी में सारे प्रोग्राम इसी तरह से one by one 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 by one one सारे इंस्ट्रक्शन लोड होते हैं। जब सारे इंस्ट्रक्शन का एक कॉम्बिनेशन बन जाता है उसी को प्रोग्राम कहते हैं। तो फिर जब हम प्रोसेसर जब हम टच करते हैं, प्रोग्राम को खोलते हैं जस्ट लाइक व्हाट्सएप, तो प्रोसेसर इन्हीं सारे इंस्ट्रक्शन को क्या करता है, प्रोसेस करता है, एग्जीक्यूट करता है, तब उसका फीचर खुल के हमारे सामने आता है। तो इस प्रकार इसके प्रीवियस लेक्चर में मैंने जितना भी कुछ बताया उसको मैंने एक लैंग्वेज में पाँच मिनट के अंदर मैंने एक्सप्लेन कर दिया। आपने पढ़ा होगा तो ज़रूर आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो आप स्किप कर दिए होंगे क्योंकि आपको बस इसको इस बात को बकबकाना लगा होगा, ठीक है। Now I am going to start the stepper motor which is today's topic. आज का टॉपिक है स्टेपर मोटर। इसको समझाने से पहले थोड़े सा हम बेसिक चीज़ों को बताएंगे कि पोलैरिटी कैसे बनती है, कैसे क्या होता है मशीन के बारे में थोड़ा सा हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। देखिए ये क्या है, ये आपका इंटरफेसिंग हो रहा है eight zero five one micro microcontroller से इंटरफेसिंग हो रहा है। Microcontroller में प्रोग्रामिंग कर दिया गया है और उसी प्रोग्रामिंग के अनुसार सप्लाई ये जो है इसके द्वारा दिया जाएगा इन पोल्स को, और इसमें पोलैरिटी जनरेट होगी। और ये रोटर जो परमानेंट मैग्नेट का बना है स्टेप बाय स्टेप क्या होगा, मूव करेगा। इससे पहले कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज को हम स्टडी करते हैं। जैसे आप सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल को लेकर के जब उस पर बाइंडिंग कर देते हैं, बाइंडिंग करने के बाद जब उसको आप सप्लाई देते हैं तो उसमें करंट फ्लो होने लगता है। ये बेसिक इलेक्ट्रिकल में आपने पढ़ा होगा। अगर इस इलेक्ट्रोमैग्नेट की पोलैरिटी जानना हो तो आप क्या लगाते हैं, हेलिक्स रूल लगाते हैं या क्लाक रूल लगाते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ रूल हैं पोलैरिटी फाइंड आउट करने के, आप कोई भी रूल यूज कर सकते हैं, ठीक है, यूज कर सकते हैं ना कोई रूल। हम हेलिक्स रूल को फाइंड करते हैं तो हेलिक्स रूल क्या कहता है, अगर हम करंट को उंगलियों के डायरेक्शन में ले जाएं, करंट को उंगलियों के डायरेक्शन में ले जाएं तो हमेशा जो अंगूठा होता है वह एन सिरा को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। इसको अंदर से हम लाए उंगलियों को करंट के डायरेक्शन में, देखिए जिधर करंट है उधर उधर ही उंगली भी है, जिधर करंट है उधर उंगली भी है। तो उंगलियों को अगर हमने करंट के डायरेक्शन में लाया है तो जो अंगूठा होता है बेटा वो एन सिरा को रिप्रेजेंट करता है। तो जो बचा वो क्या हो गया, यस हो गया। अगर आपको ऐसे भी नहीं समझ में आता है तो क्लॉक रूल लगाइए, यहाँ पे एक घड़ी रख दीजिए, घड़ी रख दीजिए, यहाँ पे भी एक घड़ी रख दीजिए, ये बारह बजा दीजिए इसमें, और यहाँ आप देखिए कि घड़ी कैसे चलती है, ऐसे चलती है ना, बारह एक दो तीन चार, जो भी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह फिर बारह, तो घड़ी ऐसे ही चलती है बेटा ना। तो देखिए ऐसे घड़ी चलती है ऐसे, और करंट भी इसी डायरेक्शन में है। देख लीजिए जिधर घड़ी चलती है उधर करंट भी है, तो अगर करंट घड़ी के दिशा में अगर करंट होगा तो वो क्लॉकवाइज करंट होगा, तो यस होता है, आप जानते हैं। लेकिन इधर देखिए घड़ी चलती है इधर, लेकिन ये करंट क्या है इधर, तो मतलब इधर घड़ी रखे हैं तो करंट का डायरेक्शन ठीक इसके उल्टा जा रहा है। घड़ी चलती है इधर, लेकिन अगर इसको घड़ी के डायरेक्शन में ले रहे हैं तो ठीक उल्टा करंट जा रहा है, करंट जा रही है इधर, घड़ी जा रही है इधर, करंट जा रही है इधर, तो करंट यहाँ इंटर क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज, इसलिए सिरा क्या होगा, एन होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप पोलैरिटी तो जानते हैं, कोई भी मेथड लगा के पोलैरिटी निकाल सकते हैं। अब आप चाहें इसको अलग अलग कर दें, मतलब इसके इस पार्ट को आप चाहें तो ये इस पार्ट को ऊपर लगा दें, इस पार्ट को नीचे लगा दें, तभी ना मोटर मशीन बनती है बेटा। तार तो दोनों से कनेक्ट होंगे, ऊपर या नीचे यस। आप चाहें तो इसको अलग अलग भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी दो पोलैरिटी बन जाएगी, बन जाएगी ना। तो उसी तरह से ये सारे पोल्स बने हुए हैं, सबके दो तार आपस में कनेक्टेड हैं। इंटरनली हम यहाँ पे दिखा नहीं पाए हैं क्योंकि थ्री डी डायग्राम तो हम बना नहीं सकते, इसलिए इनको दिखा पाना थोड़ा सा संभव नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये करंट ऐसे जाएगी तो इंटरनली कैसे इधर से निकल के ऐसे वापस आएगी ऐसे। ठीक है, ऐसे ही सारे तारों का रिमूवल है, सारे तारों का कनेक्शन ऐसे ही दिया गया है। ठीक है, इसी इंटरनली कनेक्ट है, मतलब दो तार आपस में कनेक्शन है यहाँ पे। इन चीज़ों को आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये जब हम यहाँ हम माइक्रो प्रोसेसर से क्या कर रहे हैं, इसको सप्लाई दे रहे हैं। सप्लाई इसको देने का काम कैसे हो रहा है, माइक्रो प्रोसेसर के द्वारा इसको सप्लाई दिया जा रहा है। ठीक है, मतलब इंटरफेसिंग किया जा रहा है Microcontroller से। और जैसा आपने उसमें सेव किया है, हमने बताया ना, उसमें टाइमर फंक्शन होता है जो टाइम डिले रिले जनरेट करता है, टाइम डिले जनरेट करता है। तो एक बार हम इसको पल्स देंगे, फिर इसको देंगे, फिर इसको देंगे, फिर इसको देंगे, एक साथ सभी को पल्स नहीं देना, सप्लाई एक साथ सबको नहीं देना। इस प्रकार हम टाइम डिले जनरेट करते हैं टाइमर फंक्शन से, जो हमने बताया था eight zero five four microcontroller में होता है। तो जैसे ही स्विच को ऑन करते हैं, इसको जैसे सप्लाई मिलती है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अंदर जा रहा है ना, यहाँ जब से हम देख रहे हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं तो ये जो अंगूठा है वो क्या जा रहा है, अंदर जा रहा है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे ये सिरा एन हो गया, लेकिन एन से फ्लक्स हमेशा निकलता है और फ्लक्स निकल के जाता कहाँ है, यस की ओर जाता है। तो अगर फ्लक्स अंदर की ओर जा रहा है तो इसका मतलब ये सिरा क्या हो गया, यस हो गया, ये सिरा एन हो गया। तो इस प्रकार हम तार को लपेटते हैं बेटा, इस प्रकार से हम तार को लपेटते हैं कि ऐसा न हो बिल्कुल, ठीक है। इसमें जो करंट का डायरेक्शन हो वो इस प्रकार से हो। यहाँ देखिए ऐसे हुआ ये, तो हम इस प्रकार से इस तारों को लपेटते हैं कि करंट का डायरेक्शन क्या हो, ठीक ऐसे हो, ऐसे जा करके ऐसे हो। तो अब यहाँ देखिए करंट का डायरेक्शन ऐसे देखिए, ऐसे करंट ऐसे जा रही है और ऐसे में ऊपर जा रही थी, ठीक है। तो यहाँ हम पोलैरिटी निकालेंगे तो ऊपर क्या आएगा आपका, ऊपर आएगा आपका एन और नीचे आएगा यस, ठीक है। तब उसमें अट्रैक्शन होगा, देखते हैं इसको। हाँ तो बेटा ऊपर हो गया आपका क्या, यस, नीचे हो गया आपका एन। चीज़ों को आप समझ पा रहे होंगे, हम आशा कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए करंट के डायरेक्शन को, यहाँ पे करंट का डायरेक्शन देखें तो अंगूठा ऊपर जा रहा, अंगूठे के डायरेक्शन में क्या होता है, जैसे यहाँ पे देखिए अंगूठे के डायरेक्शन में क्या होता है, एन होता है। अंगूठे के डायरेक्शन में एन हो जाएगा तो नीचे क्या होगा, यस होगा, ठीक है। तो ये एन इससे क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा। क्योंकि अन्य कहीं सप्लाई है कि नहीं, तो एक स्टेप यहाँ से क्या होगा, ये मूव कर जाएगा। जब ये एक स्टेप यहाँ पे मूव कर जाएगा तो यानी कि ये हो गया ऊपर, परमानेंट मैग्नेट का होता है ये, नीचे हो गया क्या है आपका यस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, प्रोग्रामिंग तो है, अब इसको पल्स देना बंद, अब इसको पल्स देना शुरू कर देंगे तुरंत। अब इसको पल्स मिलेगा, जैसे बी वाले को पल्स मिलेगा, यहाँ इसी प्रकार से पोलैरिटी जनरेट हो जाएगी, नीचे यस ऊपर एन, इसी तरह से करंट के डायरेक्शन के अनुसार। तो अब ये एन यहाँ एक स्टेप मूव कर जाएगा। अब ठीक, अब ये यस यहाँ हो जाएगा और ये आपका और ये आपका एन क्या होगा, यहाँ पे हो गया। अब फिर इसको सी वाले को हम पल्स देंगे, तो सी वाले को पल्स देंगे तो यहाँ यस बन जाएगा, यहाँ पे एन हो जाएगा, फिर ये एक स्टेप मूव कर देगा, ठीक है। ये यस पुनः क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो ये आपका एन यहाँ आ गया। फिर इसको एक स्टेप इसको सप्लाई देंगे तो यहाँ यस बन जाएगा, यहाँ एन। अब फिर यहाँ से यहाँ तक आया ही था, ये चीज़ कहाँ तक आ गई थी, ऊपर यस हो गया था और नीचे क्या हो गया था, एन। अब फिर यहाँ सप्लाई हमने दिया तो ये यस बन गया, पुनः एक स्टेप पे क्या कर देगा, मूव कर देगा। इसी प्रकार स्टेपर मोटर क्या होता है, ऐसे step by step step by step step by step क्या करता है, मूव करता है। ये पल्स किसके द्वारा, पल्स में डिले जनरेट किया जाता है टाइमर के द्वारा, ठीक है। जिस भी प्रोसेसर से आप इसको इंटरफेसिंग कर रहे हैं उसी प्रोसेसर के द्वारा इसमें क्या कर दिया जाता है, इसमें डिले प्रोवाइड किया जाता है। एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा पल्स मिलता है। उसी के अनुसार ये stepper motor step by step क्या करता है, मूव करता है। सबको पॉजिटिव पल्स डायरेक्ट कनेक्ट किया गया है सारे पोलों को, और सबका नेगेटिव पल्स उठा करके नेगेटिव वायर से कनेक्ट कर दिया गया है। ठीक है, इस प्रकार से इसमें पोलैरिटी बनती है। मैंने एक्सप्लेन कर दिया कैसे पोलैरिटी बनती है करंट देने से। इन सारी चीज़ों को हमने बताया, बेसिक से बिल्कुल बताया, ताकि आपको स्टेपर मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल आसानी से क्या हो सके, समझ में आ सके। ठीक है, हम आशा करते हैं चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। इसी वीडियो सेशन में हम इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे, इसके कुछ क्वेश्चन और फार्मूले को भी देखेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, अगर इन चीज़ों को समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मैं इसको एक बार और समझाने की कोशिश करूंगा। ये आपका होता क्या है, एक परमानेंट मैग्नेट होता है जिसमें पोलैरिटी फिक्स होती है, एन और एस। स्टेटर पे हम मैग्नेट लगाते हैं जिसको हम तारों से क्या कर देते हैं, लपेट देते हैं। सबका हमने कनेक्शन और करंट का डायरेक्शन नहीं दिखाया, केवल एक का दिखाया है, उसके अनुसार आप मान लेंगे, उसी के अनुसार सबका होगा। तो हमने ए बी सी डी, पहले ए को पल्स दिया, आपने जो भी प्रोसेसर लगाया है उसके द्वारा ए को पल्स दिया, तो यहाँ करंट के डायरेक्शन को हमने देखा, फ्लक्स ऊपर जा रही है, बाहर निकल रही तो एन हो जाएगा, दूसरा सिरा एस हो जाएगा। स्टेपर मोटर यहाँ पे एन था, यहाँ पे एस था, एक कंडीशन हमने मान लिया था, तो एन इस एस से अट्रैक्ट हो गया, तो एक स्टेप मूव कर गई। उसी प्रकार हमने इसको पल्स दिया तो यहाँ एस और एन बना, फिर एक स्टेप मूव कर गई, फिर इसको पल्स दिया तो यहाँ एस और एन बना, फिर एक स्टेप मूव कर गई, फिर इसको पल्स दिया, फिर एक स्टेप मूव कर गई, फिर इसको पल्स देंगे, यही बार बार होता रहेगा और ये motor step by step move करती रहेगी, इसीलिए इसको स्टेपर मोटर कहते हैं। तो आप कहेंगे सर ऐसे मोटर का ज़रूरत कहाँ है प्रिंटर में? ठीक है, प्रिंटर आप देखते होंगे कि जब प्रिंट करके पेज निकालता है तो उसमें कैसे step by step step by step motor move करता है। ठीक है, तो जितना भी मशीन में जितना भी साइंस ने बनाया है सबका कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंस है। जिस तरह से जो नेचर है, जितना भी चीज़ें क्रिएट किया है उसका सबका कहीं ना कहीं यूज है, उसी प्रकार साइंस ने जिन चीज़ों को भी बनाया है सबका कहीं ना कहीं यूज है। ठीक है, मशीनों में पोलैरिटी कैसे बनती है, कैसे निकाली जाती है, क्लॉक पल्स रूल क्या होता है, मैंने हेलिक्स रूल, ये सब बेसिक टर्मिनोलॉजी भी यहाँ क्लियर कर दिया। अगर नहीं समझ में आता हो तो आप यहाँ जान जाएंगे मशीनों में कैसे अलग अलग पोल बनते हैं, जो बच्चों में बहुत कन्फ्यूजन होता है। ठीक है, हम अगर समय मिला तो मशीन को भी लेकर आएंगे हमारे वीडियो सेशन में, बहुत कुछ मिलने वाला है आपको, इसलिए वीडियो सेशन को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज होने वाला। पूरा परफेक्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनाने का दावा किया है हमने, आपको परफेक्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनाऊंगा। ठीक है, अब हम इसके बाद हम पढ़ने जाएंगे और इम्पोर्टेंट पॉइंट हम पढ़ेंगे, इससे रिलेटेड कुछ फार्मूले को हम देखेंगे, इससे रिलेटेड फार्मूला क्या है, फिर एक हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे जो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होगा। तो बने जरूर रहिएगा वीडियो सेशन में।
हाँ, तो मेरे दोस्त इस प्रकार मैंने स्टेपर मोटर बताया, आपको समझ में भी आया होगा। अब स्टेपर मोटर के बाद मेरा अगला टॉपिक इसी से रिलेटेड होगा, जिसमें हम बताएंगे स्टेपर मोटर में आप कौन कौन से फार्मूले यूज़ करते हैं स्टेप स्पीड या शाफ्ट स्पीड निकालने के लिए, और उस पर न्यूमेरिकल कैसे पूछा जाता है, एक न्यूमेरिकल को भी हम देखेंगे। ठीक है, इसके बाद तब हम आपको बताएंगे पिक Microcontroller का केवल एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन हम आपको देंगे। बहुत सारे पिन्स वगैरह के बारे में जानना डिटेल आपके सिलेबस में नहीं है, ओनली आप सिलेबस देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा, केवल लिखा हुआ है introduction to P I C microcontroller. P I C microcontroller के बारे में हम बताएंगे, जो जनरली पेरिफेरल डिवाइस को इंटरफेसिंग करने के काम में आता है। ठीक है, तो अब हम देखने जा रहे हैं इसके फार्मूले को। फार्मूला नंबर वन है इसका, इसको हम लिखेंगे क्या यहाँ पे देखिए, शाफ्ट स्पीड, शाफ्ट स्पीड या लिख सकते हैं स्पीड ऑफ स्टेपर मोटर। ठीक है, शाफ्ट स्पीड या स्पीड ऑफ स्टेपर मोटर। तो स्टेपर मोटर की स्पीड को रिप्रेजेंट करना हो तो इसका फार्मूला क्या होगा, इसका फार्मूला क्या होगा, अल्फा एन एस अपान तीन सौ साठ। ठीक है, आपका अल्फा क्या है, स्टेपिंग एंगल, क्या है, स्टेपिंग एंगल। ठीक है, ये पोल के अनुसार होता है जिसको सिंक्रोनस स्पीड कहते हैं। ये अल्फा क्या है, स्टेपिंग है। तो अल्फा निकालने का फार्मूला क्या होता है, अगर आपको स्टेपिंग एंगल निकालना है, जो यहाँ पे एक स्टेप टू सेकेंड स्टेप जो मोटर आपका मूव कर रहा है एक स्टेप से सेकेंड, तो बीच में जो एंगल बन रहा है that is stepping angle. तो अगर आपको स्टेपिंग एंगल निकालना है, इसका फार्मूला होता है N S minus N R upon N S into N R into three sixty. ठीक है, इस तरह से आप स्टेपिंग एंगल निकालते हैं। जहां एन एस आपका क्या होता है, यहाँ पे आपका एन एस क्या है, स्टेटर टीथ है, स्टेटर टीथ है, और आपका एन आर क्या है, रोटर टीथ है। ठीक है, इस प्रकार ये मोटर का स्पीड निकालने का फार्मूला है और ये आपका स्टेपिंग एंगल निकालने का फार्मूला है, जिस पर हम न्यूमेरिकल लगाने जा रहे हैं। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन चीज़ों को समझ लीजिए कि शाफ्ट स्पीड क्या है और फिर स्टेपिंग एंगल क्या है। ठीक है, अब इस पर एक न्यूमेरिकल हम सॉल्व करेंगे जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। तो न्यूमेरिकल हम लिख करके डायरेक्ट रिप्रेजेंट करेंगे आपके समक्ष।
हाँ तो दोस्तों एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर आपको विजुअल ठीक से ना हो रहा हो तो मैं इसको पढ़ दे रहा हूँ। इसमें लिख रहा है एक single stack eight stator multiple stepper motor में सिक्स रोटर टीथ हैं। इसमें जो रोटर टीथ है आपका एन आर दिया हुआ है, ये कितना है, सिक्स है, और जो आपका स्टेटर टीथ है वो कितना है, एट है। ठीक है, eight stator multiple stepper motor. ठीक है, तो आपका ये रोटर टीथ और स्टेटर टीथ दिया हुआ है, इसको आप क्या बोलेंगे, ये है आपका स्टेटर टीथ और ये है आपका क्या, रोटर टीथ। ठीक है, यहाँ पे रोटर टीथ, वहाँ पे स्टेटर टीथ आपका दिया गया है दोनों। ठीक है, फिर आपका ये फ्रीक्वेंसी एफ एस भी दिया हुआ है सिक्सटी हर्ट्ज। शायद मैं इसके पहले जो मैं पढ़ा रहा था तो उसमें हमने शाफ्ट स्पीड जो मैंने लिखा है, शाफ्ट स्पीड के फार्मूले में यहाँ पे मैंने लिख दिया है अल्फ़ा, ये एफ एस होना चाहिए, मैंने एन एस लिख दिया होगा, उसको सही कर लीजिएगा, this is F S. ठीक है, इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग, एफ एस नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, एन एस होना चाहिए। तो alpha F S upon three sixty, ये आप फार्मूला याद करिएगा, यही शाफ्ट स्पीड का फार्मूला है, जहां आप अल्फा बराबर पुट करेंगे क्या, N S minus N R upon N S into N R upon three sixty. ठीक है, अब यहाँ जो है हम चीज़ों को पुट करेंगे और देखेंगे और इन्हें समझने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम स्टेपिंग एंगल अल्फा निकालें, तो अल्फा बराबर क्या हो गया, N S minus N R. N S आपका कितना, eight minus six upon eight into six upon into three sixty, तो ये हो जाएगा टू अपान ये forty eight upon three sixty, तो ये कितना होगा, अल्फा is equal to पंद्रह होगा। ठीक है, इसको आप हल करेंगे, इसको जब आप हल करेंगे तो कितनी बार में जाएगा, फिफ्टीन टाइम्स जाएगा। तो जो आपका स्टेपिंग एंगल हो गया वो क्या हो गया, फिफ्टीन डिग्री हो गया। अब आप इसको चाहें तो आसानी से शाफ्ट स्पीड निकाल सकते हैं, fifty into sixty upon three sixty. इसको ऐसे काटिए, कितना जाएगा छः बार में, तो इसको आप डिवाइड करिए, कितना होगा टू पॉइंट, कितना जाएगा ये टू पॉइंट कितना जाएगा, ये कितना आ रहा है आपका फाइव पॉइंट टू। अब इसको काट दीजिए, दो दूना चार, दो चौको आठ, दो पचे दस, ये आपका इतना क्या हो गया, रोटेशन पर सेकेंड आ गया। ठीक है।
तो इस प्रकार से बेटा ये आपका जो शाफ्ट की स्पीड आ गई वो क्या आ गई, two point five rotation per second, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको शेयर करिए, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब हम आपको नेक्स्ट टॉपिक पर ले चल रहे हैं पेरिफेरल इंटरफेस कंट्रोलर के बारे में, ठीक है। पेरिफेरल इंटरफेस कंट्रोलर को देखेंगे जो अत्यंत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये जो है <clears throat> आपके सिलेबस में भी है, पेरिफेरल इंटरफेस कंट्रोलर, जिसको पिक Microcontroller कहते हैं। चूँकि इसके सिलेबस में आपको केवल इंट्रोडक्शन ही है तो हम इंट्रोडक्शन वीडियोज ही देखेंगे इंटर पेरिफेरल इंटरफेस कंट्रोलर के संबंध में, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा इनको आप समझने की कोशिश करिए, कभी भी बिल्कुल ना रट्टा मारिए, क्योंकि यह सब्जेक्ट बिल्कुल ही रटने वाला नहीं है, यह बिल्कुल समझने वाला सब्जेक्ट है, तो इसको ज़रूर समझिए आप लोग, ठीक है। तो आगे हम अब पढ़ाने जा रहे हैं आपको क्या, PIC microcontroller. PIC microcontroller का पूरा फॉर्म, फुल फॉर्म होता है, देखिए पिक Microcontroller का फुल फॉर्म क्या होता है आपका, peripheral peripheral interface controller. Peripheral interface controller, इसको हम देखते हैं ये क्या होता है। केवल आपके सिलेबस में क्या है, इसका इंट्रोडक्शन है, ठीक है। हम इसका केवल इंट्रोडक्शन देंगे, इसके बारे में हम डिटेल स्टडी नहीं करेंगे, ठीक है। Introduction only in your syllabus. अब बुक में देखेंगे खूब लंबा चौड़ा लिखा है तो आप कहेंगे सर आपने क्यों नहीं पढ़ाया, तो इसी मूर्खता हम नहीं करेंगे, क्योंकि हम उतना ही चीज़ें बताएंगे, उतना ही बातें बताएंगे जो आपके लिए उपयोगी हैं और आपके लिए बेनिफिशियल हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा बता देना उचित नहीं है, इसलिए नहीं है कि अगर हम बहुत ज़्यादा फॉल्स चीज़ें बताएंगे तो जो इम्पोर्टेंट है वो दिमाग से स्किप कर जाएंगे, गलत चीज़ें ही ज़्यादा दिमाग बहुत तेज़ तक दिमाग में बैठता है, जो आपके लिए उपयोगी नहीं है वो और तेज़ याद होगा, ठीक है। इजी चीज़ जो आपके लिए बेनिफिशियल है उस टर्मिनोलॉजी को आप भुला देंगे, ठीक है। तो इसका इंट्रोडक्शन ही हम आपको देंगे। देखिए ये पिक Microcontroller जनरली पेरिफेरल डिवाइसों के साथ इंटरफेसिंग के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। ये सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, इसका जो यूज है वह eight zero five four microcontroller के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इसकी स्पीड भी eight zero five four microcontroller के कंपैरिजन में फास्ट होती है, कास्ट भी लो होता है, तो कई सारे एडवांटेज हो जाते हैं, इसलिए इसी का यूज आजकल ज़्यादा ही हो रहा है, ठीक है। तो हम इसके एडवांटेज पर थोड़ा विचार करते हैं, इसमें क्या क्या एडवांटेज हो सकते हैं, ठीक है।
एडवांटेज पे हम विचार करते हैं। किसके एडवांटेज पे? पिक Microcontroller के एडवांटेज पे। सबसे पहला इसका एडवांटेज होता है कि ये रिलायबल होता है। क्या होता है? रिलायबल होता है, जिसको हम क्या कहते हैं? विश्वसनीय। इसको हिंदी में क्या कहते हैं? विश्वसनीय, विश्वास के योग्य होता है। आपने इसको किसी डिवाइस में यूज किया, जनरली ई वी एम हो गया, रोबोटिक्स हो गया, एरोनॉटिक्स हो गया, रेल सेवा हो गया, इन सब में इसका यूज किया जाता है। छोटे छोटे खिलौनों में जिसमें प्रोग्रामिंग होती है उन सभी चीज़ों में इसका यूज होता है, ज़्यादातर यूज होता है इसका। तो सब आपने जहाँ यूज किया है आपको विश्वास रहता है, हाँ हमने यूज किया है तो ये काम अच्छा से करेगा। तो ये सबसे बड़ी इसकी विशेषता है कि ये विश्वसनीयता है इसकी, ठीक है। दूसरा है इसका क्या परफॉर्मेंस? गुड परफॉर्मेंस। दूसरी विशेषता है इसकी गुड परफॉर्मेंस, ठीक है। इसको कर सकते हैं अच्छा कार्य निष्पादन, अच्छा कार्य निष्पादन, ये भी इसकी विशेषता में आता है। जो इस कार्य के लिए आपने इसमें प्रोग्रामिंग किया है उसका निष्पादन भी बहुत अच्छे तरीके से ये करता है, ठीक है। और तीसरा comparatively fast micro computer, comparatively fast microcontroller, मतलब एट जीरो फाइव वन के कंपेरिजन में क्या होता है? फास्ट होता है, ठीक है। इसको लिख सकते हैं हिंदी में क्या? तुलनात्मक तुलनात्मक रूप से इसकी स्पीड क्या होती है? तुलनात्मक रूप से इसकी स्पीड क्या होती है? ज़्यादा होती है, ठीक है। अब चौथा देखिए, चौथा इसका विश्वास क्या है? विश्वसनीयता, मतलब इसके एडवांटेज में चौथा एडवांटेज आप क्या लिखेंगे? Less power consumption, less power consumption, कम पावर की खपत। ये भी कंपैरेटिवली ही है, कम पावर की खपत। इसकी जो ये भी विशेषता होती है एट जीरो फाइव वन के कंपैरिजन में ये क्या करता है? कम पावर कंज्यूम करता है, ठीक है। ये इसकी विशेषता है, इस विशेषता को जरूर नोट करिए, ठीक है। अब हम बताएंगे पांचवा, इजी इंस्टॉलेशन। इसका जो इंस्टॉलेशन है इसको आप हिंदी में लिखेंगे क्या, सरल। इंस्टॉलेशन को क्या करते हैं, क्या कहते हैं हम, सरल स्थापन। कहीं अगर इसको इंस्टॉल करना है तो इसका इंस्टॉलेशन क्या होता है, इजी होता है, ठीक है। तो ये पांच तरह के एडवांटेज है। अभी आगे और भी एडवांटेज हम बताने वाले हैं। एडवांटेज के साथ साथ कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। केवल एडवांटेज की ही डिस्कस नहीं करेंगे, एडवांटेज के साथ साथ कुछ इसके क्या हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, हम इसको देखेंगे, ठीक है। ये पांचवा हो गया। छठवां आप देखिए, इजी ऑपरेशन। इसका जो संचालन है वो क्या होता है, सरल होता है। इसको हिंदी में क्या कहते हैं, सरल संचालन, ठीक है। इसको हम हिंदी में एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसका जो संचालन होता है वो क्या होता है, सरल होता है। बहुत सारे एडवांटेज हैं इसके, नंबर्स ऑफ एडवांटेज हैं। हम बहुत सारी चीज़ों को नहीं बता रहे हैं, जितना इससे रिलेटेड ज़रूरी चीज़ें हैं उतना ही हम बता रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे थे इसके क्या एडवांटेज थे। अब हम इसके डिसएडवांटेज को पढ़ लेते हैं, जो इसके इंट्रोडक्शन के लिए क्या होगा, पर्याप्त होगा, ठीक है। तो इसके बाद ये पिक Microcontroller ख़त्म हो जाएगा, तो फिर हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। इसको अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप वंस अगेन आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो आपने कहा क्या पढ़ा इस समय, पिक Microcontroller. आपने जो कुछ भी यहाँ पे पढ़ा है अभी इस समय, इसको हम एक बार रिकॉल कर देते हैं, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलेंगे। आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। इस चैप्टर के बाद आपको हम पढ़ाएंगे Scada. Scada देखिएगा अपने आप में बहुत ही रोचक सब्जेक्ट पड़ेगा, बहुत ही रोचक चैप्टर है, जो आपके इस सब्जेक्ट का समझ लीजिए हॉल्ट है, ठीक है। SCADA, supervisory control and data acquisition, इसके बाद हम उसी को हैंडल करेंगे, ठीक है। इसके देखिए जो भी हमने इसके एडवांटेज पढ़े हैं, तो एडवांटेज के साथ साथ इसके कुछ क्या हैं, डिसएडवांटेज भी हैं। क्या है डिसएडवांटेज को हम क्या कहते हैं, हानियाँ। इसके क्या क्या डिसएडवांटेज हैं उसको हम देखते हैं, ठीक है। पहला डिसएडवांटेज इसका ये है कि इसके प्रोग्राम लंबे होते हैं। पहला डिसएडवांटेज क्या है, इसके प्रोग्राम इसके प्रोग्राम क्या होते हैं, लंबे होते हैं, ठीक है। पहला डिसएडवांटेज हो गया। दूसरा डिसएडवांटेज है कि इसमें केवल इसमें केवल एक एक्यूमुलेटर यूज किया जाता है, किया जाता है। ठीक है, ये दो प्रकार के इसमें क्या है डिसएडवांटेज है, कोई खास डिसएडवांटेज नहीं है। अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि इसके एप्लीकेशंस क्या हैं, कहाँ कहाँ ये यूज होते हैं। ठीक है, एप्लीकेशंस देखेंगे, उसके बाद तब ये टॉपिक क्या होगी, पूरी तरीके से फिनिश होगी। ठीक है, हाँ तो बेटा आप किसके बाद आपका क्या टॉपिक है, application of P I C microcontroller. Basically हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे ठीक से। इंट्रोडक्शन के लिए हम यहाँ बता देते हैं कि जैसे आपका रेलवे में, रोबोटिक्स में, एरोनॉटिक्स में, जितने भी छोटे छोटे खिलौने जिसमें प्रोग्रामिंग होती हैं, रिमोट वगैरह में, ई वी एम मशीन वगैरह में, सब में इसका क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। जनरली बहुत जगह पे इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको डिटेल इसकी स्टडी करेंगे। तो इस प्रकार आज की वीडियो, आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए बेनिफिशियल हो तो प्लीज़ इसको शेयर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल पे आने के लिए, और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.